हम सब अपने सुर्य के बारे में थोड़ा बहुत तो जानते ही हैं लेकिन ज्यादातर लोग यही जानते हैं कि सुर्य से हमें प्रकाश मिलता है सुर्य से जूड़ी बहुत सी रोचक बातें और रहस्य हैं जिसे हम एक वीडियो में नहीं बता सकते इसलिए हम आज सुर्ये से जुड़ कुछ महतुपण मुद्धों की बात करेंगे और अगर इस वीडियो पर ज्यादा अच्छा रिस्पोंस मिलता है तो हम हमारे सुर्ये से रिलेटेट आगे भी वीडियो बनाते रहेंगे हमारे सुर्ये का व्यास लगभग 13,90,000 किलो मिटर है जो हमारी प्रिथवी से लगभग 116 गुना ज्यादा है और इसका कद हमारी प्रिथवी से 13,00,000 गुना बड़ा है यानि की 13,00,000 जितनी प्रिथवी सुर्ये में समा सकती है सुर्य की रोशनी को प्रित्वी पर पहुंचने में 8.3 मिनिट का समय लगता है मुख्य रूप से सुर्य हाइट्रोजन और हिलियम गेस से बना हुआ एक तारा है और वो अपने अंदर परमाणु विले के द्वारा उर्जा पेदा करता है सुर्य में से निकलने वाली उर्जा का छोटा भाग ही प्रित्वी पर पहुंच पाता है जिसमें से 15 प्रतिश्यत इस पेस में ही प्रावर्तित हो जाता है सुर्य की उर्जा का 30 प्रतिश्यत इस्तिमाल पानी के वास्पी करन में लग जाता है सुरिय में से पेदा होने वाली ज्यादतर उर्जा को पेड़ और समुद्र अपने अंदर समा लेते हैं सुरिय के घटकों में हाइट्रोजन और हिलियम के अलावा लोहा, निकल, ऑक्सिजन, सिलिकॉन, सलफर, मेगनेशियम, कार्बन, नियोन, कैलसियम और क्रोमियम जैसे तत्व का समावेश होता है जिसमें से हाइट्रोजन 74 परतिशत और हिलियम 24 परतिशत होते हैं और बाकी की दो परतिशत में बाकी अन्य घटकों का समावेश होता है प्रसिद खगोल सास्तरी और इंडियन प्लेनेटरी सोसाइटी के अध्यक्ष डोक्टर जेजे रावाल का कहना है कि सुरिय पस्चिम से पुरुव दिशा की और 27 दिन में अपने धोरी पर घुमता है जिस तरह से प्रतिवी और बाकी के अन्य घर सुरिय की परिक्रमा करते हैं ठीक बैसे ही सुरिय भी अपनी आकास गंगा के केंद्री की परिक्रमा करता है इस परिक्रमा को करने में सुरिय को लगभग 22 करोड साल यानि की एक कोस्मिक यर लग जाते हैं और सुरिय की परिक्रमा करने की गती 251 किलोमीटर प्रतिस सेकंड की है सुरिय पर लगातार विसफोर्ट होते रहते हैं सुरी में होने वाले एक सेकंड का विस्फोट अनेक हाइडरोजन विस्फोट के बराबर होता है यानि कि अगर प्रिथिवी पर एक सेकंड के लिए भी ऐसा विस्फोट हो जाए तो प्रिथिवी पर से पूरी मानव जाती का अस्तित्व ही खत्म हो जाएगा हमारा सुर्य हर सेकंड में 42.6 मेट्रिक टन उरजा अपने अंदर से बाहर निकालता है हमारे सुर्य का अस्तित्व 4.6 अरब साल पहले हुआ था और अभी हमारे सुर्य के पास 4-5 अरब साल बचे हैं हमारा सुर्य अभी अपने मध्य काल में है जिस दिन सुरिय के उम्रे खत्म हो जाएगी तब हमारा ये सुरिय एक सफिद रंग के तारे में बदल जाएगा और तब उसका व्यास 14,000 किलोमिटर का ही रहे जाएगा उस वक्त हमारी पृत्वी पर घंगोर अंधेरा चाएगा और पृत्वी पर जीवन का अस्तितों भी समाप्त हो जाएगा वैसे अभी तो हमें इससे डरने की जरूरत नहीं है किके अभी इसमें बहुत सारा वक्त है तब तक तो हो सकता है कि हम किसे ऐसे गर को ढून ले जहां मानव जाती को बैसाया जा सके कमेंट करके हमें जरूर बताईगा कि इस वीडियो से पहले आप हमारे सुरे के बारे में कितना जानते थे हमारे सुरे के पास ढेड़ सारे रहस्ते हैं जिसे हम अगले वीडियो में आपको बताएंगे अगर आप और भी हमारे सुरे के बारे में जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेर कीजिए अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इससे सब्सक्राइब भी कर लीजिए मिलते हैं अगले वीडियो में बाई